तो देखो प्यारे बच्चों, इसमें क्या कहता है, एक पार्टिकल है 100 ग्राम का, kept on the surface of a uniform solid sphere of mass 10 kg। ये तो जो बड़ा वाला है ये वाला वो 10 केजी का है, और ये जो छोटू वाला है ये बेसिकली 100 ग्राम का है, ठीक है। केप्ट ऑन ए 100 ग्राम का मतलब होता है कि, आ, पॉइंट इसमें 1000 से डिवाइड कर दो तो पॉइंट वन, अ, के जी। तो ये अब रेडियस, इसका जो रेडियस है इसका, ये जो रेडियस है इसका 10 सेंटीमीटर रेडियस है। तो ये कहते हैं find the work done against the gravitational force between them to take the particle away from the sphere. मतलब अवे फ्रॉम द स्फीयर का क्या मतलब होता है, मतलब इस पार्टिकल को यहाँ से मैं ऊपर ले जाऊँ, अवे फ्रॉम द स्फीयर मतलब कहाँ ले जाऊँ, तो जब मैं ऊपर इसको ले जाऊँगा तो अवे फ्रॉम द स्फीयर का मतलब होता है मैं इसको इन्फिनिटी पे ले जाऊँ, तो मैं इसको इन्फिनिटी पे ले जाऊँ तो कितना वर्क डन करना पड़ेगा। अब देखो अगर तुम बात करोगे तो ये पार्टिकल अपने आप तो जाएगा नहीं यहाँ, तो there must be work done by the external agent. तो एक्सटर्नल एजेंट कोई ना कोई इसको ले जाएगा तो वर्क डन करेगा। तो जब इसको हम सॉल्व करते हैं gravitation में तो work done by external agent क्या होता है, work done by external agent जो होता है वो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी के इक्वल होता है न्यूमेरिकल वैल्यू में, मैग्नीट्यूड में। तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी मतलब पोटेंशियल एनर्जी फाइनल में से माइनस पोटेंशियल एनर्जी घटा दोगे तो जो बचेगा वो चेंज आएगा। तो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी जीरो और minus, minus initial potential energy, तो initial potential energy G M one M two over इनके बीच का सेपरेशन आर ये। तो फाइनली जो work done by external agent आएगा वो आएगा, आ, plus G M one M two over इनके बीच का सेपरेशन, शुरू शुरू में ये वाला सेपरेशन स्मॉल आर, ये जो कि रेडियस है। तो अब वैल्यू रख दो तो six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन, और पहले वाले का मास टेन के जी था, दूसरे वाले का मास 100 ग्राम था, तो टेन की पावर माइनस थ्री के जी और डिवाइडेड बाई रेडियस, रेडियस कितना था, रेडियस था अपना 10, अ, सेंटीमीटर, तो टेन इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर का होल स्क्वायर। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो वर्क डन आ जाएगा, work done is equal to आ जाएगा six point six seven into ten की पावर माइनस टेन जूल। तो ये basically final solution of this problem है। तो आप इसको, आ, एक बार सॉल्व करके खुद ट्राई कर लेना। तो आप मेरे चैनल के साथ बने रहो प्यारे बच्चों, बहुत सारे बच्चों का बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है। Thanks for watching this video.